Asslamoalikum my YouTube family, आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत घरारा पैकिंग की वीडियो लेके आई हूँ जो कि बहुत ही आसानी से हो जाने वाली है। मुझे काफ़ी कमेंट आते थे कि घरारा पैकिंग पर एक वीडियो बनाए, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये मेरे खुद का ही ड्रेस है, कोई कस्टमर का नहीं है। तो ये बहुत पुराना ड्रेस है मेरा, मेरे पास अभी घरारे में यही था। तो ये कुछ बंचेस थे जो फ्लावर के मैंने बना के रखे आर्टिफिशियल फ्लावर से। और ये मैंने ट्रे ली है, ट्रे के ऊपर मैं ये रिबन को है जो लगा दूँगी इसके चारों साइड पे। अगर आपके पास कोई गोल्डन लेस हो तो वो भी लगा सकते हो आप। तो इस तरह से मैंने रिबन को लगा दिया है। और ये ट्रे की साइज़ मैं आपको बताऊँ तो 12 बाई 15 की ट्रे थी ये। आप अपने ड्रेस के हिसाब से ट्रे ले सकते हो। अगर ज़्यादा हेवी ड्रेस है आपका, वेट वाला ज़्यादा, तो आप थोड़ी बड़ी साइज़ की ट्रे भी ले सकते हो। और इस तरह से ये बास्केट है, उसमें भी आप पैक कर सकते हो। मैं आपको दोनों स्टाइल समझा देती हूँ। इसमें ट्रे पे वैसे तो मैंने प्रॉपर पैक किया है, लेकिन मैं बास्केट में भी आपको एक आइडिया दे दूँगी। तो ये मैंने खाली शू बॉक्स ले लिया है, इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपके पास कोई थर्मोकोल है ऐसा बड़ा या कोई और भी बॉक्स है तो आप वो भी ले सकते हो। तो ये इस तरह से मैंने बॉक्स को ड्रेस के अंदर रख के चारों साइड से कवर कर देना है कि बॉक्स कहीं से भी दिखे नहीं। आप चाहे तो कोई टाँकड़ी पिन आती है वो, या फिर सेफ्टी पिन का भी यूज़ कर सकते हो, या तो फिर सुई धागे से भी आप इसको टाँका लगा सकते हो। अभी मैंने इस पर रिबन लगा दी थी, तो मैंने जो ट्रे पे रिबन लगाई वही रिबन लगाई है। आप चाहे तो इस पर लेस भी कोई लगा सकते हो गोल्डन, या आपकी चॉइस के हिसाब से कुछ भी कर। तो ये घरारे पैकिंग के लिए मुझे एक आईडी पता नहीं है उनका नाम क्या है, तो कुछ 2-3 दिनों से काफ़ी कमेंट कर रहे हैं, शायद उनको ये वीडियो की कुछ ज़रूरत है कि क्या कि आप जल्दी बताएं जल्दी बताएं। तो अगर आप ये वीडियो देखो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी, आपको कुछ समझ में आया या नहीं। अगर नहीं समझ में आता है किसी को तो मैं अपनी इंस्टा के आईडी जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से मुझे इंस्टाग्राम पे भी आके मैसेज करना। अगर कुछ समझ में नहीं आता तो मैं आपकी हेल्प करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से मैंने रिबन से इसको अच्छे से बांध दिया है ताकि ये पैकिंग जब हम ट्रे में करें तो ये हले नहीं, कहीं से भी निकलेगा नहीं इधर उधर से। और उसके बाद अभी हम घरारा लेंगे तो घरारा का जो ऊपर का लास्टिक वाला हिस्सा होता है ना, इसमें तो नाड़ी लगी हुई, लेकिन अगर लास्टिक आपके होगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा ये फ्लावर बनने में। तो इस तरह से आपको एक फ्लावर बना लेना है। देखिए घरारे का भी कुछ करना नहीं है, बस बीच में से पहले रबर बैंड से बांध देना है और उसके बाद फिर एक और रबर बैंड इस तरह से फ्लावर बना के लगा देना है। तो ये भी हमारा रेडी हो जाएगा। वीडियो कैसी लगती है मुझे कमेंट करके बताना। चैनल पर नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। सब्सक्राइब करने से क्या होगा कि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करें चैनल को, कमेंट भी कर दिया करें कैसी लगती है। उसके बाद हम एक दुपट्टे का फ्लावर बनाएंगे। तो इस तरह दुपट्टे को आपको डबल फोल्ड कर लेना है।
डबल फोल्ड करके हमें न्यूज़पेपर की ज़रूरत होगी, कुछ रबर बैंड और कुछ कार्डबोर्ड के मैंने पीस कट किए, वो मैं बताती हूँ। रबर ये न्यूज़पेपर का इस तरह से आपको छोटा सा बॉल बना लेना और ये मैंने कार्डबोर्ड इस तरह से शेप में काटे। आप कोई भी शेप में कट कर सकते हो, जो भी शेप आपको अच्छा लगे। मैंने 3 इंच के लिए थे, आप अपने हिसाब से ले सकते हो, लेकिन इतने बराबर है, इससे बड़े लोगे तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। या तो छोटे लो या फिर इतने लो बस। आपको क्या करना है, ये पेपर के बॉल को बीच में रख के बस रबर बैंड से इसको अच्छे से फिट बांध देना है, एकदम टाइट बांधना है। और ध्यान रखना अगर लूज़ होगा तो फिर बीच में से वो शेप नहीं आएगा फ्लावर का। और इस तरह से ये कार्डबोर्ड के जो पीस है उसको ही 5 पीस को दुपट्टे में इस तरह अटैच कर देना। कहीं पर भी रफली कर दो आप, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इधर उधर, मतलब 4 कॉर्नर पे 4 कर दो, फिर एक कहीं भी सेट कर दो। तो फ्लावर अभी देखिए आप बहुत इजी तरीके से बन जाएगा। दिखने में आपको हार्ड लगता है लेकिन बहुत जल्दी बन जाएगा ये। पांचों कार्डबोर्ड को फिक्स कर दिया है मैंने रबर बैंड से। अब आपको बस बीच में से बॉल को है ना, जो न्यूज़पेपर का, उसको पकड़ के पांचों को अटैच कर देना है, एक के ऊपर एक रख के, और रबर बैंड लगा देंगे। उसके बाद सेट कर देना तो अपने आप ही फ्लावर का शेप ले लेगा। तो बताना आपको ये वाला आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके, अच्छा लगा या नहीं। ये सबसे पहले मैं आपको बास्केट का आइडिया दे देती हूँ किस टाइप की। अगर आपके पास बास्केट हो ना तो उसमें भी आप इस तरह रख दो, पहले पीछे ड्रेस को रख दो, फिर उसके बाद ये घरारा रख दो और फिर ये फ्लावर का जो दुपट्टे का बनाया है वो रख दो। आपको पर्स रखना हो, बैंगल्स रखनी हो तो आप साइड में वो भी इसके साथ रख सकते हो। ये देखिए इस तरह से मैंने बैंगल्स रखी है। और एक आप नेट होती है ना, जो फैब्रिक नेट हमारे ड्रेस में यूज़ होती है, उसको लो और इसको बांध दो। लेकिन अभी मैं आपको प्रॉपर जो है वो ट्रे में ही बताऊँगी। तो ये ट्रे में इस तरह से मैंने पीछे रख दिया है और आगे ये दोनों फ्लावर को हमें रख देना है। उसके बाद हम बैंगल्स रख देंगे। पर्स रखना हो आपको या कोई ज्वेलरी छोटी मोटी सी रखनी हो तो आप इसके साथ वो भी रख सकते हो। मैंने अभी सिर्फ बैंगल्स ही रखी है इसमें। तो इस तरह से मैंने पन्नी में लपेट लिए बैंगल्स को, ताकि फिर वो अलग अलग ना हो जाए अंदर पैक करने के बाद। उसके बाद ये है मेरे पास पन्नी है। ये पन्नी आपको बहुत सस्ती मिल जाती है। गिफ्ट का मटेरियल मिलता होगा वो सब पर आपको 5 रुपये में मिल जाएगी। और इसकी साइज़ बताऊँ तो कुछ 15 बाई 18 की थी।
तो ये मैंने पहले दो अटैच करी थी सेलो टेप से, लेकिन फिर मैंने इसको ट्रे के ऊपर रखा तो थोड़ी सी कम पड़ गई, तो मैंने एक पन्नी में से हाफ़ कट करके उसको भी सेलो टेप से इसमें जॉइंट कर दिया था। तो मतलब दो पन्नी और हाफ़ ऐसे गई थी मेरी। आप अपने ट्रे के साइज़ के हिसाब से ले सकते हो। और ये मैंने इस तरह बताया और आगे भी मैंने शेयर किया, एक shrink wrap किया है। लेकिन देखो क्या है कि हीट गन सबके पास होती नहीं है। मेरे ज़्यादातर जो है सब्सक्राइबर तो वो नॉर्मली घर में खुद का जो फंक्शन होता है उसके लिए पैक करते हैं, तो वो हीट गन नहीं ले सकते। तो इसलिए मैंने उनको ये आइडिया भी बताया कि आप इस तरह भी कर सकते हो। लेकिन आगे मैंने श्रिंक भी बताया है कि किस तरह करना है, तो अगर आपको वो करना हो तो वो भी कर सकते हो और इस तरह भी आप कर सकते हो। लेकिन लॉन्ग जर्नी में आपको कहीं ले जाना हो तो श्रिंक करोगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा हल्ले डुलने का ख़तरा रहता है और श्रिंक में आपको बिल्कुल भी डर नहीं रहेगा, कहीं से भी कुछ भी ख़राब नहीं होगा। वैसे तो ये भी अच्छा ही होता है, लेकिन श्रिंक ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन आप ये कर सकते हो, इसलिए मैंने आपको ये भी बताया है और वो भी बताया है, तो उसको भी देखना। अभी आगे मैंने उसको भी शेयर किया। वीडियो को पूरी देखना, स्किप मत करना। स्किप करोगे तो फिर बीच बीच में कुछ भी क्या है आपका छूट जाएगा, पता नहीं चलेगा कि मैंने क्या किया है। तो इस तरह से आगे अच्छी सी फिनिशिंग लेनी है आपको, पीछे जैसा भी चल जाएगा। एक्स्ट्रा की पन्नी है उसको आप कट कर दो, कहीं से भी आपको लगती है कि ज़्यादा है तो उसको कट कर दो, लेकिन आगे आपको अच्छी फिनिशिंग लेनी है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको कर दिया। और ये कुछ फ्लावर के बंचेस मैंने रेडी कर दिए थे। ये फ्लावर बंचेस की वीडियो में मैं बहुत जल्दी शॉर्ट्स में अपलोड करूँगी कि मैंने किस तरह से बनाया, बहुत ईजी बन जाते हैं। वैसे मैं 3 बंच जो है इसमें लगाऊंगी, आप अपना मन चाह डेकोरेट कर सकते हैं इसमें। डेकोरेट इस पर चाहे तो पर्ल्स की जो चेन आती है वो लगा दे, या कोई भी रेडीमेड फ्लावर भी आजकल तो बहुत मिलते हैं वो लगा दे। देखिए कितना खूबसूरत सा हमारा ये पैकिंग रेडी हो गया, एकदम professional style में लगता है। तो मैं आपको श्रिंक बताती हूँ। तो ये देखिए मेरे पास श्रिंक का रोल है, ये मैं 1 kg के हिसाब से लाती हूँ, तो 320 में मुझे 1 kg आता है, जो कि 22 से 25 मीटर इसमें आपको मिल जाएगा। और ये डबल आती है सीट, ये भी देखिए मैं आपको कट करके बताऊँगी। डबल सीट होती है, तो आप अपनी ट्रे के साइज़ के हिसाब से इसको कट कर ले। उसके बाद बीच में से भी आपको कट करनी है, डबल ना लगाना वरना वेस्ट भी होगी और श्रिंक अच्छा नहीं होता। तो ये देखिए अभी मैं इसकी साइज़ लेके फिर इसको कट कर लूँगी। जो भी एक्स्ट्रा का बचेगा वो भी हमें कट करके हटा देना है, ताकि हम कभी छोटी मोटी ट्रे पैक करें तो फिर उसमें हमको वो काम आ जाएगा। हमें इसको नाप का ही लेना है, ज़्यादा इसको बड़ा नहीं लेना है। तो ये देखिए अभी मैं ट्रे की साइज़ का करके इसके ऊपर सेलो टेप से अच्छे से स्टिक कर दूँगी। आपको सेलो टेप जितनी हो सके उतनी अच्छी और ज़्यादा लगानी है। सेलो टेप अच्छी लगाओगे तो आपका श्रिंक जो है बहुत अच्छा होगा। और ये जो इसकी जो जोड़ होती है ना उसको ख़ास ध्यान रखना है आपको। जोड़ जो होती है वहाँ पर आपको ज़्यादा हीट गन नहीं लगानी है, वरना तो होल हो जाएंगे। क्या है कि सीट जो है राउंड शेप में आती है पूरी, तो एक तो हमने कट कर दी एक साइड की जोड़, अभी दूसरी साइड की ना उसको मैं थोड़ी पीछे ले लूँगी ताकि वहाँ हमें क्या थोड़ी हीट गन कम यूज़ होगी। पीछे इतना हम हीट गन नहीं यूज़ करेंगे, जितना हो सकेगा आगे फिनिशिंग देनी है। तो जोड़ पीछे चली जाएगी तो आपको फिर फटने का या कोई डर नहीं रहेगा, क्योंकि जहाँ जोड़ होती है वहाँ पर हीट गन जैसे ही लगाओगे तो वो एकदम से फट जाएगी, वो आपका पूरा श्रिंक ख़राब हो जाएगा। तो ख़ास बात ये ध्यान रखना। और दूसरी बात कि सेलो टेप जितनी हो सके आप ज़्यादा अच्छी भर भर के लगाना, जितनी मजबूताई से सेलो टेप लगाओगे उतना श्रिंक अच्छा होगा। तो ये देखिए इतना मुझे एक्स्ट्रा ज़्यादा लगा था नाप में, तो ये मैंने कट कर लिया है। तो देखा आपको आइडिया आ गया होगा कि मैंने किस तरह से सेलो टेप सब जगह सेट किए। तो अब आती है इसको श्रिंक करने की बारी। तो ये हीट गन है, इसको दो मोड पे रख सकते हो, एक तो एकदम फास्ट होता है, दूसरा थोड़ा सा लो होता है। तो आप लो पे ही रखना और जितना हो सके उतना इसको दूर रखना, आपको कम से कम आधा फीट जितना दूर रखना है। और नीचे से स्टार्ट करना है, ट्रे के जो कॉर्नर होते हैं वहाँ से आपको स्टार्ट करना है, वहाँ से करते करते ऊपर ले जाना है। तो ये अपना आप श्रिंक होता जाएगा। तो ये देखिए कितनी आसानी से हो गया। और इसको हम उसी तरह डेकोरेट करेंगे जैसे मैंने पहले आपको बताया था पन्नी पे। तो ये हो गया हमारा श्रिंक। बताना आपको वीडियो कैसी लगी, समझ में आया नहीं। और ये देखिए मैंने एक लेस है वो लगा दी थी, पहले मैं आपको पन्नी वाले पे लगाने का ये भूल गई थी। अगर हो सके ना तो आप डायरेक्ट ट्रे में ही लगा दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा अंदर से ही। वो मैं अंदर आपको पहले बताना भूल गई थी, नहीं तो अंदर लगा दोगे तो कोई टेंशन नहीं रहेगा निकलने का। तो ये देखिए इस तरह से अभी मैं ऊपर लगा देती हूँ ताकि थोड़ा और अच्छा लगे। और उसके बाद वही जो हमारे फ्लावर बंचे वही लगा देंगे हम। तो बताना आपको वीडियो कैसी लगी, पैकिंग कैसी लगी, और कुछ समझ में नहीं आता तो मैं फिर से कहती हूँ इंस्टा पर आना, मुझे फॉलो करके मैसेज करना, मैं आपकी हेल्प करूँगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद मैंने एक और अच्छी सी वीडियो बनाई है, देखती हूँ वो कब अपलोड होती है। तो अपनी दुआओं में ख़ास याद रखना। अल्लाह हाफिज़।